Hi good morning all of you. So आप सब कैसे हो? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे और बहुत मस्त होंगे। और हम और खुशी आ गए हैं घाघरा। घाघरा में एक मंदिर है जिसको दिवाकी के नाम से जाना जाता है और इसे छोटा बाबा धाम भी बोला जाता है। और हम और खुशी दोनों आ गए हैं, आप लोग देख सकते हैं यहाँ का सीन। और अभी हम लोग जा रहे हैं प्रसादी लेने। प्रसादी लेने में यहाँ सबसे ज़्यादा अच्छा चीज़ ये है कि यहाँ नारियल का साइज़ बहुत बड़ा बड़ा होता है। बहुत सा मंदिर घूमे हैं और बहुत जगह गए हैं, लेकिन नारियल इतना बड़ा बड़ा कहीं नहीं देखे हैं। <laughs> रियलिटी बता रहे हैं, हमको लगता है हम फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं। नहीं, फ़र्स्ट टाइम नहीं, यहाँ जब भी आते हैं तो नारियल का साइज़ बड़ा ही होता है यहाँ। और आप लोग को वीडियो में नहीं दिख रहा होगा कि हाँ कितना बड़ा है, बस हवा में तो नहीं फेंक रही है, लेकिन नहीं, रियलिटी में है कि यहाँ बहुत बड़ा बड़ा नारियल है और हम सबसे बड़ा ही वाला नारियल लेंगे। और मेरे नज़र में दिख गया मेरा नारियल कि मेरे को कौन सा लेना है। बिल्कुल भी नहीं, आंटी जो पकड़ी वो नहीं लेना है मेरे को। मेरा नारियल तो बड़ा सा है, साइड में देखिए आप लोग <laughs> है ना। और यहाँ बहुत कुछ है, आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कुछ है। और अभी है जो कि हम सोच रहे हैं कि क्या लें, और खुशी अपना नारियल पकड़ लिया और ये देखिए मेरा सबसे बड़ा नारियल है ना, और क्यूट भी है, यही है सबसे बड़ा नारियल, खुशी से भी बड़ा। और खुशी अपना ले रही है, लेकिन हम खुशी को बार बार दिखा रहे कि देखो मेरा नारियल कितना बड़ा है। हाँ नहीं तो बड़ा तो लेंगे ही ना। और खुशी दो नारियल ले रही है और हम एक नारियल ले रहे हैं और पूजा का पूरा सामान ले रहे हैं, भांग है, फूल है, बेलपत्र है, फिर उसके बाद ये आंटी दी अगरबत्ती सलाई, सिंदूर, जोड़ी, ये सारा सामान जो पूजा का सामान होता है वो सारा हम लोग खरीद लिए हैं। और फिर उसके बाद हम लोग चलते हैं मंदिर की ओर। लेकिन ये मंदिर जो है वो रास्ता क्रॉस करके हम लोग को जाना था और यहाँ गाड़ी इतना ज़्यादा आ जा रहा था, इतना ज़्यादा आ जा रहा था कि हम लोग वहाँ को रुकना पड़ा और थोड़ा रुक लिए। फिर उसके बाद साइड से एक गाड़ी आ रहा था जो खुशी को धक्का देने वाला था, लेकिन हम बचा लिए <laughs> और चवन्नी मुस्कान दे दिए। खैर ऐसे होने पर बहुत इंसल्ट लगता है गाइस, जो कि मेरे को भी लग रहा था, <laughs> सब हम ही लोग को देख रहे थे। फिर जैसे ही रास्ता साफ़ हुआ और हम लोग फिर आगे बढ़ने लगे। तो चलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है हम मंदिर जाने के लिए, और फिर मंदिर जाने के लिए एक्साइटेड है तो फिर चलिए। तो फिर हम लोग जाते हैं और आप लोग को दिखाते हैं मंदिर कैसा है। यहाँ हमेशा हम लोग आते हैं, सो सबसे पहले प्रणाम कर लेते हैं जाने से पहले। और खुशी तो निकल पड़ी है।
तो इसे छोटा बाबा धाम भी कहा जाता है और ये घाघरा में है और बहुत ही प्यारा मंदिर है। और आप लोग को चलो दिखाएँगे पूरा मंदिर, पर उससे पहले यहाँ एक नदी है जो कि बहुत प्यारा है, बहुत क्यूट सा नदी है। हमको नदी पसंद नहीं है, लेकिन ये नदी हम जाते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा पानी नहीं होता है और पानी भी होता है तो उतना बहाव का नदी नहीं है, मतलब डरावना टाइप का बिल्कुल भी नहीं है, एकदम प्यारा सा नदी है। तो वही सबसे पहले नदी जाने के लिए एक्साइटेड थे क्योंकि जल चढ़ाने के लिए हम लोग को पानी का ज़रूरत पड़ेगा और पानी तो हम लोग को नदी से ही मिलेगा। तो हम लोग नदी जा रहे हैं। तो हम लोग नदी पहुँच भी गए हैं। देखिए नदी का पानी कितना सुंदर लग रहा है, लेकिन नदी जैसे ही पहुँचे वहाँ हमको फूल दिखा।
और यहाँ फूल देखिए कितना सुंदर सुंदर बच्चा लोग बेच रहा है। हमको एक फूल पे नज़र गया जो कि बहुत ही प्यारा था। ये नहीं, ये फूल तो देवी माँ में चढ़ता है। ये चमेली जो कि पार्वती माँ का फेवरेट है, है ना? किसको किसको पता है ये फूल का नाम? ये फूल का नाम है चमेली। और हम साथ में ले लिए हैं धतूरा, क्योंकि धतूरा भी भोलेनाथ का फेवरेट है। और ये बच्चा लोग इतना प्यारा प्यारा बेच रहा है ना। फूल तो पहले से था, धतूरा भी पहले से ही था, तो हम सोचे नहीं ये लोग इतना अच्छा से बेच रहा था, हम ले लेते हैं एक, इसीलिए हम ले लिया। और देखिए कितना सुंदर से सजाया गया है और सजा सजा के बेचा जा रहा है। फिर हम लोग नीचे गए और नीचे देख सकते हैं कितना अच्छा है सीन। और खुशी देखिए कितना मुश्किल से उतर रही है, अगर थोड़ा सा स्लिप करेगी तो सीधे पानी में छड़ाक। <laughs> खैर ये तो भगवान के पास आए, ऐसा कभी नहीं होगा कि हाँ कोई फिसल जाए। बहुत मतलब केयरलेसिंग यहाँ किया जाएगा तभी कोई गिरेगा, नहीं तो नहीं। देखिए यहाँ का पानी कितना सुंदर है, है ना? हम पहली बार मतलब यहाँ उतर गए और हमको डर नहीं लगा। ये खुशी का नौटंकी चालू हो गया। <laughs> अब वो कलश में पानी ली और अब हम लोग चले पूजा करने। और चलिए आप लोग को दिखाते हैं पूरा मंदिर और मंदिर में कौन-कौन से भगवान हैं वो सब बताते हैं आप सबको। सबसे पहले ये है मेन मंदिर शिव जी का। और यहाँ खुशी देखिए कैसा पूजा कर रही है। हम तो खुद का कैमरा कैसे कर सकते हैं, हम कैमरा मैन बने हैं। तो आप देख सकते हैं कि खुशी किस टाइप से पूजा कर रही है, पूरा अच्छे मन से भगवान करे। ये देखिए बगल में जो है वो विधि कितनी अच्छी से पूजा कर रही है। और यहाँ जितने लोग हैं और जितने लोग हैं भगवान करे उनका मनोकामना पूरा हो। और यहाँ कहा जाता है कि यहाँ जो मांगा जाता है वो सारा चीज़ पूरा हो जाता है। तो हम यही कहेंगे गाइस कि जो लोग नहीं आए हैं लोग आइए।
अब चलते हैं हम लोग वहाँ, जहाँ शिव जी की परम प्रिय पार्वती माँ रहती है। तो आप लोग देख सकते हैं पार्वती माँ यहाँ स्थापित है और ये बहुत आकर्षित और बहुत ही सुंदर है। हम थोड़ा पीछे से दिखा रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ है तो हम आगे जा नहीं सकते हैं। जा सकते हैं लेकिन वेट करना पड़ेगा। और ये है जहाँ अगरबत्ती लगाया जा रहा है। और फिर उसके बाद हम आ गए हैं हनुमान जी का मंदिर, जो थोड़ा सा हटके है लेकिन बहुत सुंदर है। तो चलिए दिखाते हैं और बोलिए जय श्री राम, जय हनुमान, जय बजरंगबली की जय। सो वहाँ से वापस लौट के हम आ रहे हैं अभी नेक्स्ट मंदिर दिखाएँगे, जहाँ शिव जी का बड़ा सा त्रिशूल है। देख सकते हैं बहुत बड़ा और बहुत ही सुंदर है, बहुत ही आकर्षित है। और सबसे पहले हमको यही मतलब वहाँ आप जाइएगा मंदिर ना तो सबसे पहले आपका इन्हीं का दर्शन होगा, क्योंकि वो मंदिर के सीधे आगे है। और ये है नंदी जी, जहाँ हर विश पूरा होता है कान में बोल के। और देखिए यहाँ नारियल फूट गया है और देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। और ये भक्त इनकी पूरा हो सारी विश, कितने अच्छे से विश मांग रहे हैं।
फिर हम चल पड़े हैं मंदिर जो पुल के उधर है। और ये देख सकते हैं बड़ा सा शिवलिंग है जस्ट नदी के पास। और उधर छोटा सा एक है जहाँ खुशी जल चढ़ा रही है। और फिर ये है दूसरा, यहाँ भी देखिए भक्त का कमी कहीं नहीं है, हर जगह पूजा किया जा रहा है। फिर उसके बाद इधर आएँगे तो यहाँ स्थापित है शिव जी और पार्वती माँ, जिसका दर्शन आप लोग को नहीं हो सकता क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा भीड़ है। और यहाँ भी है पार्वती माँ और शिव जी, जिनका पूजा किया जा रहा है। और जब हम एक बार बचपन में आए थे तो यहाँ पास मधुमक्खी था, पता नहीं हम क्या पाप किए थे कि हमको मधुमक्खी काट दिया था। हाँ, और फिर उसके बाद सबसे मेन जगह हम जा रहे हैं। मेन जगह कौन सा है पता है? यहाँ एक गुफा है और गुफा के अंदर भगवान है। और यहाँ हमेशा पूर्णमासी के दिन में नाग का दर्शन होता है। और देख सकते हैं कितना औसम है। और ये है पानी, यहाँ पर पानी बहुत ही तेज रफ्तार से बहता है।
फिर उसके बाद यहाँ से हम जैसे ही हटे हमको एक बांसुरी का धुन सुनाई दिया। और ये देखिए बांसुरी बजा के ये अंकल बहुत अच्छे से डांस कर रहे थे। और ये शिव जी का गाना का धुन था। तो हमको भी नाचने का मन कर रहा था, लेकिन यहाँ पर जो बैठे हुए हैं वो लोग को बोल रहे हैं कि नाचिए नाचिए, तो ये लोग हँसते हुए रिप्लाई दिए कि नहीं नहीं हम नहीं नाचेंगे। तो ये लोग बहुत अच्छे थे, इनको दान दक्षिणा करने के बाद ये लोग का सबको हम प्रणाम करें, क्योंकि ये लोग का आशीर्वाद बहुत ही ज़रूरी है। ये लोग आशीर्वाद देंगे तभी तो आगे बढ़ सकते हैं। और ये लोग सब बहुत प्यारे थे। फिर उसके बाद यहाँ आए ये आंटी
जो उधर बैठी हुई है, वो बोल रही थी कि आप ही हमको देख के गए थे ना, ये हमको पहचान लिया और हंसने लगे। बोले हाँ चलिए आप लोग पहचान रहे हैं तो मेरा सब जो हम किए वो सफल हुआ। सो फिर उसके बाद हम आगे बढ़े हँसते हुए, फिर उसके बाद रील्स बनाना स्टार्ट किए हैं। तो रील्स आप लोगों को अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है और हम उतना अच्छे नहीं लग रहे हैं <laughs> तो इसीलिए आप लोग कट कट के देखो। <laughs> ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे आए तो यहाँ पर दिख रहा है कि हाँ एक फ़ोटो लेने के लिए पूरा ये तैयार किया गया है और हाँ यहाँ पर हमको फ़ोटो लेने का बहुत शौक़ था, लेकिन हमको बहुत लेट हो रहा था तो बस छीन लिए और आप लोग को दिखाएँ। फिर उसके बाद हम आ गए हैं प्रसादी खाने, यहाँ भोग बहुत अच्छा चलता है और ये हमको बहुत पसंद है। मतलब कहीं भी हम नहीं खाते हैं हलवा, खीर, ये सब मेरे को बहुत ही ख़राब लगता है, हम कहीं भी नहीं खाते, लेकिन जब मंदिर आते हैं ना तो इसका स्वाद आ हा हा इतना ज़्यादा स्वाद लगता है कि क्या ही बताएँ। हम उस टाइम माइंड नहीं करते कि हमको पसंद नहीं है, क्योंकि उस टाइम जब हम मंदिर आते हैं और हम जब ये खाते हैं तो ये मेरे लिए अमृत बन जाता है, अमृत से भी प्यारा। और फिर खुशी हमको खिला रही है और हम बहुत प्यार से खुश होके खा रहे हैं। और जैसे ही खाएँ, जैसे ही खाएँ और हंसे, हमको ये बोल रही है कि तुमको नहीं खिला रहे थे, हम कुत्ता को खिला रहे थे। ओ what, मुँह उतर गया। पर खैर बहुत टेस्टी था तो तुम कुछ भी बोलो मैं नहीं करेंगे, ऐसे खुशी को बोला और हम प्रसाद का आनंद लेने लगे। बहुत ही अच्छा था। फिर आराम से यहाँ पर बैठे, हमको कोई रोको टोको नहीं, बोल के एकदम मन तृप्त करके हम खा जो रहे हैं, सो खा रहे हैं। आहा आप लोग को आना हो गया यहाँ और प्रसादी खा के जाना पड़ेगा, खा के बहुत ही अच्छा है। फिर उसके बाद नारियल का टुकड़ा लिया है, नारियल भी खाना ज़रूरी था, फिर नारियल खाएँ। फिर नेक्स्ट vlog में मिलते हैं, बाय बाय बाय।